नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, हम लोगों ने आधुनिक भारतीय इतिहास के 500 महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला प्रारंभ की थी, जिस कड़ी में हम लोगों ने अभी तक जो है तेरह भागों में 325 प्रश्नों को पूरा करा दिया है और आज के भाग चौदह में हम असहयोग आंदोलन और स्वराज पार्टी के गठन के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये वीडियो आपके आने वाले एग्जाम, चाहे वो यूपी पीसीएस हो, बीपीएससी हो, R O R O, S S C Uttar Pradesh police, railway, लेखपाल, वीडियो पटवारी, कोई भी वनडे एग्जाम हो, सभी के लिए जो है समान रूप से उपयोगी महत्वपूर्ण होने वाली है। इससे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारतीय इतिहास के और मध्यकालीन भारतीय इतिहास के वीडियो प्लेलिस्ट पर अपलोड कर दिए हैं, आप उसे वहां से जाकर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को लाइक और प्रमोट भी कर दीजिए। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न संख्या 326, निम्नलिखित में से किसने 1920 के नागपुर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? सी आर दास ने, एनी बेसेंट ने, बी सी पाल ने या मदन मोहन मालवीय ने? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, सी आर दास ने। प्रश्न संख्या तीन सौ सत्ताईस पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक असहयोग आंदोलन को प्रारंभ करने का कारण नहीं था? खिलाफत का प्रश्न, नमक कानून, पंजाब में अत्याचार अथवा रॉलट एक्ट। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, नमक का कानून। प्रश्न संख्या तीन सौ अट्ठाईस पे आते हैं, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? 1920, 1919, 1921 या 1922? तो आप देखेंगे गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ किया गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या तीन सौ उनतीस पे आते हैं, एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया था? दांडी मार्च समय, असहयोग आंदोलन के समय, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय अथवा गोलमेज सम्मेलन के समय। तो असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को औपचारिक रूप से प्रारंभ किया गया था और गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू होने के एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्त करने का नारा भी दिया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी, असहयोग आंदोलन के समय। प्रश्न संख्या 330, एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति लक्ष्य था सविनय अवज्ञा आंदोलन का, गृह शासन आंदोलन का, खिलाफत आंदोलन का अथवा असहयोग आंदोलन का। तो अभी हमने पढ़ा था कि एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का लक्ष्य था वह असहयोग आंदोलन था। Option D is the right answer. प्रश्न संख्या तीन सौ इकतीस पे आते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? पहला, इस आंदोलन की अवधि वर्ष 1920 से 1922 तक थी। दूसरा, एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति इसका लक्ष्य था। और तीसरा, इसमें बहिष्कार की योजना थी। और चौथा, एम ए जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन किया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, एम ए जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन नहीं किया था बल्कि जो है इसका विरोध किया था। तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब होगा।
प्रश्न संख्या 332 पे आते हैं। नीचे कथनों पर ध्यान दीजिए। असहयोग आंदोलन से पहला, कांग्रेस सर्वप्रथम जन आंदोलन बनी। दूसरा, हिंदू मुस्लिम एकता में वृद्धि हुई। और तीसरा, जनता के मन में ब्रिटिश शक्ति का भय हट गया। और चौथा, ब्रिटेन की सरकार भारतीयों को राजनीतिक रियायतें देने को राजी हुई। इन कथनों में से कौन से कथन जो हैं सही हैं? एक, दो, तीन, चार सभी सही हैं या एक, दो, तीन सही हैं अथवा एक और तीन सही हैं अथवा तीन और चार सही हैं? तो आप देखेंगे पहला, दूसरा और तीसरा कथन सही है, जबकि चौथा जो है गलत है। तो option B is the right answer. प्रश्न संख्या 333, ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी और जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन को वापस कर दिया, वह कौन थी? हिंद केसरी, कैसर ए हिंद, राय बहादुर या राइट टच ऑनरेबल? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, कैसर ए हिंद। जिस समय गांधी जी भारत आए थे 1915 के समय, उस समय प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था और उन्होंने सरकार के युद्ध प्रयासों में मदद की थी, जिसके लिए सरकार ने उन्हें कैसर ए हिंद से सम्मानित किया था। प्रश्न संख्या 334, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ दी थी? महात्मा गांधी ने, मदन मोहन मालवीय ने, तेज बहादुर सप्रू ने या चितरंजन दास ने? तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, चितरंजन दास ने। असहयोग आंदोलन के दौरान सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, विट्ठल भाई पटेल और वल्लभ भाई पटेल ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। प्रश्न संख्या तीन सौ पैंतीस से आते हैं। निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन को समर्थन दिया परंतु इसके परिणाम को देख नहीं सके? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, मोतीलाल नेहरू अथवा चितरंजन दास। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, बाल गंगाधर तिलक, क्योंकि जो है आंदोलन के प्रथम दिन 1 अगस्त 1920 को उनकी मृत्यु हो जाने के कारण वह इसका परिणाम नहीं देख सके थे। प्रश्न संख्या 336, किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? छपरा, दिल्ली, लखनऊ या पटना? तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, छपरा। बात करें राहुल सांकृत्यायन की तो ये आजमगढ़ उत्तर प्रदेश के थे और असहयोग आंदोलन के दौरान वह छपरा में बाढ़ पीड़ितों की सहायता में सक्रिय थे तथा गांधीवादी आंदोलन से जुड़े हुए थे। प्रश्न संख्या दो सौ सैंतीस से आते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रमुख कारण से महात्मा गांधी ने 1922 में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था? पहला, अधिकांश नेता गिरफ्तार कर लिए गए थे और जेल में थे इसलिए। दूसरा, अंग्रेज पार्टी की मांगें मानने के लिए तैयार हो गए थे इसलिए, अथवा उन्होंने आंदोलन की सफलता कोई संभावना नहीं दिखाई पड़ रही थी इसलिए, अथवा चौरी चौरा में हुई हिंसा के लिए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, चौरी चौरा में हुई हिंसा की, की वजह से जो है गांधी जी ने 1922 में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था।
प्रश्न संख्या तीन सौ अड़तीस, चौरी चौरा घटना के समय महात्मा गांधी कहाँ पर थे? दिल्ली में, कलकत्ता में, चौरी चौरा में अथवा बारदोली में? सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, बारदोली में। प्रश्न संख्या तीन सौ उनतालीस, दिल्ली में चौबीस फरवरी उन्नीस सौ बाईस को आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन वापस लेने के लिए गांधी जी के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? के टी शाह, बिपिन चंद्र पाल, सुभाष चंद्र बोस या डॉक्टर मुंजे? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, डॉक्टर मुंजे। प्रश्न संख्या 340, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? स्वामी विद्यानंद, राजकुमार शुक्ल, श्री कृष्ण सिंह अथवा जे बी सेन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, स्वामी विद्यानंद। प्रश्न संख्या तीन सौ इकतालीस पे आते हैं। बिहार के किस वकील ने असहयोग आंदोलन के समय अपनी लाभप्रद वकालत छोड़ दी थी? जयप्रकाश नारायण, राजेंद्र प्रसाद, सहजानंद सरस्वती अथवा राजकुमार शुक्ल। तो आप देखेंगे राजेंद्र प्रसाद ने अपनी लाभप्रद वकालत छोड़ दी थी और उनके भाई महेंद्र प्रसाद द्वारा भी आंदोलन के समर्थन में राय साहब की उपाधि तथा अवैतनिक मजिस्ट्रेट के पद को त्याग दिया गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, राजेंद्र प्रसाद। प्रश्न संख्या तीन सौ बयालीस पे आते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को सही क्रम नीचे दिए हुए कूट से बतलाइए। पहला चौरी चौरा कांड, दूसरा असहयोग आंदोलन का स्थगन और तीसरा बारदोली प्रस्ताव। तो आप देखेंगे सबसे पहले चौरी चौरा कांड चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस, दूसरा बारदोली प्रस्ताव बारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस और तीसरा असहयोग आंदोलन का स्थगन उन्नीस सौ बाईस। तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी, एक, तीन और दो। प्रश्न संख्या तीन सौ तिरालीस पे आते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों के लिए जलाए जाने पर किसने महात्मा गांधी को लिखा था कि यह निष्ठुर बर्बादी है? मदन मोहन मालवीय, रविन्द्रनाथ टैगोर, शौकत अली या मोतीलाल नेहरू? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को एक निष्ठुर बर्बादी बताया था। प्रश्न संख्या तीन सौ चौवालीस पे आते हैं। उन्नीस सौ इक्कीस बाईस के असहयोग आंदोलन का मुख्य प्रतिफल क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता, सूबों को अधिक शक्तियां, तीसरा केंद्रीय विधायिका सदन में चुने हुए सदस्यों की संख्या में वृद्धि अथवा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विभाजन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, हिंदू मुस्लिम एकता। प्रश्न संख्या 345, निम्नलिखित में से किसने स्वराज पार्टी निर्माण करने के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दे दिया था? सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, विट्ठल भाई पटेल अथवा फिरोज शाह मेहता। तो सही जवाब होगा option A, C R Das. प्रश्न संख्या तीन सौ छियालीस पे आते हैं। स्वराज दल की स्थापना किसकी असफलता के बाद हुई थी? असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, रौलट बिल सत्याग्रह अथवा चंपारण सत्याग्रह। तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद स्वराज दल की स्थापना हुई थी।
प्रश्न संख्या तीन सौ सैंतालीस पे आते हैं। स्वराज पार्टी को संस्थापित किया था बाल गंगाधर तिलक तथा महात्मा गांधी ने, बिपिन चंद्र पाल तथा लाला लाजपत राय ने, सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने अथवा सरदार पटेल तथा राजेंद्र प्रसाद ने। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने। प्रश्न संख्या तीन सौ अड़तालीस, निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम चुनिए। लखनऊ समझौता, स्वराज दल की स्थापना, जलियांवाला बाग हत्याकांड तथा बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु। निम्नलिखित कूट में से सही उत्तर का चुनाव करिए। आपके ऑप्शन हैं एक चार दो एक, चार तीन एक दो, एक तीन चार दो अथवा एक दो तीन और चार। तो आप देखेंगे लखनऊ समझौता जो हुआ था उन्नीस सौ सोलह में, उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस में, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु उन्नीस सौ बीस में तथा स्वराज दल की स्थापना उन्नीस सौ तेईस में। तो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी एक तीन चार और दो। प्रश्न संख्या तीन सौ उनचास पे आते हैं। स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? M A Jinnah, Maulana Abul Kalam Azad, doctor Rajendra Prasad अथवा जवाहरलाल नेहरू। तो सही जवाब होगा option A Mohammad Ali Jinnah. Option A is the right answer. आज का अंतिम प्रश्न, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष या स्पीकर कौन था? सर हरि सिंह गौर, विठल भाई जे पटेल, वल्लभ भाई जे पटेल अथवा पुरुषोत्तम दास टंडन। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है B Vitthal Bhai J Patel. Central legislative assembly के प्रथम भारतीय अध्यक्ष या स्पीकर विठल भाई जे पटेल थे, जो वर्ष 1925 में इसके अध्यक्ष बने और ये स्वराज पार्टी के सह संस्थापक भी थे। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारे आज के 25 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए। आशा है वीडियो आप लोग को अच्छी लगी होगी। अब वीडियो में क्या कमी है, क्या सुधार करना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाए रखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ।